Hello everyone, UPSSSC से तैयारी करने वाले सभी छात्रों को नमस्कार। मेरा नाम है पंकज, आप देख रहे हैं Pankaj Edutech. देखो भाई, पेट की परीक्षा को लेकर मैं बात करूंगा और नई भर्ती को लेकर बात करूंगा और साथ में जो पिछले बार पेट हुआ था। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बात करने का मेरा मकसद यही है कि यहाँ पर सिर्फ ये मैं सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करूँगा, आखिर ये पेट कराने से बेनिफिट क्या है। दोस्तों यहाँ पर देखिए, जो पिछली बार पेट आया था उससे कितनी भर्तियाँ हुई। अभी आप न्यूज़पेपर उठा के देखेंगे तो आपको यहाँ पर लगातार देखने को मिलेंगे कि चार लाख हमने भर्ती कर दिया पेट के थ्रू, हमने पाँच लाख भर्ती कर दिया। अभी आपने इसके पहले बहुत वीडियो भी देखे होंगे, ठीक है, जो अंकित सर है उनके वीडियो। तो इसमें ये बात है कि सिर्फ सोशल मीडिया के थ्रू गवर्नमेंट यहाँ पर झूठ फैला रही है, वोट बैंक की पॉलिटिक्स कर रही है। बच्चे यहाँ पर सभी जानते हैं कितनी वैकेंसी आई है और कितनी वैकेंसी अब तक आ चुकी है और कितनी आएगी ये भी पता है। आपको पता है कितनी धांधली हुई परीक्षा को लेकर के। पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये में दोस्तों यहाँ पर इसके जो है ना पेट के सॉल्यूशन मिल रहे थे। पेपर वायरल हुआ था, मतलब कि आपको पता है कि पेपर फाड़ने की जो एक वीडियो भी वायरल हुई, आप लोगों ने देखा होगा सोशल मीडिया पर। बच्चे काफ़ी नाराज़ थे, नाखुश थे, उनको पेट परीक्षा से बिल्कुल नाराज़गी थी कि यह क्यों कराया जा रहा है। जब पेट परीक्षा करा ली गई तो उसमें भर्तियाँ क्यों नहीं होती हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट से भर्तियाँ नहीं निकलती हैं। लेखपाल की वैकेंसी निकाली गई, अभी तक पेंडिंग है, कोई मतलब नहीं है निकालने का। जब लेखपाल भर्ती आपने निकाला है तो फिर क्या मतलब रहा? आपने जो है कोई आ, सब रोक कर रखा हुआ है, साथ में जो अपकमिंग वैकेंसी है उसके बारे में कोई बात नहीं करते हैं आप। UPSSSC से जितनी भर्तियां हैं सब पे जो है पेंडिंग है, मतलब मान लो मतलब दस परसेंट मतलब काम चल रहा है, नाइन्टी परसेंट यहाँ पर ब्रेक लगा हुआ है। तो भर्ती निकालने की बात हो रही है, सिर्फ वैकेंसी निकालने की बात की जाए। अगर गवर्नमेंट पेट करा रही है, समझो कितने बच्चे कितने बच्चों ने फॉर्म भरा होगा, लगभग दो सौ से लेकर के ढाई सौ करोड़ का जो है ये मार्केटिंग हुआ इनका पेट फॉर्म से। गवर्नमेंट का रिवेन्यू बढ़ा, मतलब गवर्नमेंट को प्रॉफिट हुआ। दो सौ से लेकर के ढाई सौ करोड़ की बात मैं कर रहा हूँ पैसे। अब इसमें से कितना खर्चा आया हुआ उनको, बीस से लेकर के तीस करोड़ रुपए रिवेन्यू राज्य खर्चा हो जो होता है, सेंटर वेंटर अलॉटमेंट सब कुछ करके बीस पच्चीस करोड़ रुपए खर्च हुए होंगे। अब गवर्नमेंट का बन गया दो सौ करोड़ रुपए प्रॉफिट। अब उस पैसे का जो है वैकेंसी कितनी निकाली गई आप सोचिए। तो दोस्तों एक तरह से जैसे कि उत्तर प्रदेश स्टेट एग्ज़ाम जो होता है ना शिक्षक भर्ती के लिए, हर साल कराया जा रहा था और कराया जा रहा है, वैसे ही अब पेट की परीक्षा कराई जा रही है। यहाँ पर लाखों लाखों अभ्यर्थी यहाँ पर रैंक लेकर के अपना स्टेटस लेके घूमते रहेंगे, वैकेंसी वैकेंसी कहीं तो कुछ दिखाई देगी नहीं। इसके बाद कुछ दिन में एक्सपायर हो जाएगी वो सर्टिफिकेट, फिर इसके बाद अगला पेट की तैयारी करना होगा, फिर आप पेट का फॉर्म भरेंगे, फिर से छः सौ पाँच सौ रुपये फॉर्म पैसे लगाएंगे और फिर आपका सेंटर जाएगा, हज़ार दो हज़ार फिर खर्च करेंगे आप बस से, फिर जा कर के आप परीक्षा देंगे, फिर मेरिट बनेगी। और ये प्रक्रिया पता है गवर्नमेंट दो दो सौ करोड़ रुपये हर साल कमाती रहेगी।
हर आठ दस महीने में। अब इससे वैकेंसी नहीं के बराबर है, नील है। पूरे सोशल मीडिया पर इतनी नाराज़गी है, अगर पेट एग्ज़ाम को लेकर बताऊँ तो ठीक है। तो आप लोग सोशल मीडिया में जुड़े होंगे, आपको पता होगा बच्चे काफ़ी नाराज़ हैं भर्ती प्रक्रिया को लेकर के, जो स्लो प्रोसेस हो रहा है। वैकेंसी निकालते तो सारे बच्चे खुश होते और तैयारी भी करते, लेकिन सिर्फ पेट, सिर्फ पेट, सिर्फ पेट, पेट करा करके लगता है क्या हासिल हो जाएगा, ये समझ में नहीं आ रहा है। फिलहाल दोस्तों आ, आप लोग का क्या राय है कमेंट सेक्शन में करना, बताना आप लोग कमेंट्स करके कि पेट की भर्ती पर रोक लगना चाहिए या फिर नहीं रखना चाहिए, ठीक है। और पेट भर्ती से क्या फ़ायदा है, आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताना। जय हिंद।